हंजी नमश्कार आप सभी का स्वागत है मेरे प्यार्शे चैनल नोली जी धर्शित में जैसे कि आपने थमनेल देखी ले होगा कि इस पार हर्याना विद्यालाशिक शवर्ड सभी को पास करेगा तो यह किस भी आउपर करेगा हम आपको जरूर बताएंगे इस वीडियो में वीडियो में आगर बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कैसे ज्रूर नाम का एक प्रोग्राम आयो जीत क्या गया था सत्तरा पतानी अठारा अप्राइल को आग से दो हफते पहले तो उसमें जो आए थे तो उसमें उन्होंने एक बयान दिया था जिससे की जिसका हम आपको पहले ये बयान सुना देते हैं फिर इस पर चर्चा करेंगे विस्तार से तो इनोंने इस वीडियो में ये कह रहे हैं कि इस किलीप के अंदर की उन्होंने कुछ एजूकेशन नहीं है पॉलीसी बनाई है जिसके अंदर कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है और अगर वो अपने में स्पैल होता है फिजिक्स में मैत में अगर वो अपने 15 स्कील सब्जेक्ट से जो चेर्मेन ने बयान दिया है इस मामले में अभी तक इसका कुछ भी स्पस्टी करन नहीं आया है कुछ चैनल जो है वीडियो पनाकर अफ़ा भी फैला रहे हैं कि इस पार हर्याना बोर्ड सभी को पास करेगा जबकि अभी तक इसकी पुष्टी नहीं यह एक हबर केवल जो 12वालों के लिए यह बयाना और 15 skill subjects की हम बात करें तो हमने वो भी सर्च करें हरियाणा बोर्ड में ऐसे कोई भी 15 skill subject specific नहीं है जिनकी ये हरियाना बोड के चेर्मेन ने बात करी है तो अभी हम जो है इस बयान पर कुछ भी नहीं का जा सकता ये जो है आदा दूरा बयान है तो जो ये फाफ अला रहेंगे इस बार सब भी पास होंगे तो ऐसा भी तक कुछ नहीं का जा सकता और इस भी बयान के दार पर तो बिलकुर भी निका आ जा सकता है क्योंकि अभी यह आदा दूरा है अगर मतलब कुछ भी रिजल्ट के अगर कुछ भी नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत कुछ भी चेंज होता है वो इस साल से या फिर अब जो जून के अंदर रिजल्ट आए तो हम आपसे यही सला देंगे कि अभी आप जल्द बाजी में कुछ भी फैसला ना करें इस वीडियो को अपने फ्रेंस साथ जादर जादर शेयर करें ताकि उनको भी सही बात का पता चले धन्यवाद